उपर से सनलाइट का नामों निसान नहीं पाया जाता लेकिन इसके बावजूद समुंद्र के उस जगह पर एलियन की तरह जीवों का भरमार है हलो दोस्तों आज की इस वीडियो में क्रासिंग डेट में रह रहे इंद्रहस्मई जीवों के बारे में जानने वाले हैं तो हलो एब्रिवन मैं हूँ अकार्ष और सुरू करता हूँ एक नया एपिसोड हलो दोस्तों क्या आपको मालूम है कि समुंद्र में हजारो मीटर नीचे बारिश होती है ओसन की इस बारिश को मारीन स्नो कहा जाता है और ये समुंद्र में हजारो मीटर अंदर मौजूद क्रासिंग डेट पर होता है यह यहां जो जीव पाए जाते हैं वे एक इस कुर्बस से भी बड़े होते हैं कुछ तो कुछ की आखें उनके सर के अंदर होती है और यहां पर कुछ जीव ऐसे पाए जाते हैं जिनकी आखे भी नहीं होती तो कुछ जीव बिया सन लाइट के अंधेरे से भरे समुंद्र में खुद की लाइट सोर्ष भी होता है जो की उनके आखों के सामने रहता है यह जीव समुंद्र के उस गहराई में पाए जाते हैं जहां पानी का परेसर समुंद्र सता से हजारों गुना अधिक होता है और वहां का तापमान हमेशा नियूंतम में ही होता है तो दोस्तो समुंद्र किसे नहीं पसली लेकिन क्या आपको मालूम है कि जो समुंद्र उपर से इतना सांत दिखाई देता है वे इतना सांत नहीं है जब हम समुंद्र के अधिक गहराई में जाते हैं तो जितनी अधिक गहराई में जाते हैं उतना ही समुंद्र खतरनाक होता जाता है जहां सो मीटर तक्स लाइट से भरे होते हैं लेकिन सो मीटर के बाद लाइट का नामों निसान नहीं पाया जाता यहां का तक्मान माइनस में होता है और यहां पर पढ़ने वाला पानी का प्रेसर इतना जादा होता है कि इंसान कुछ मीली सेकेंड में ही पानी से पढ़ने वाली प्रेसर के कारां क्रस हो जाते हैं